Hi guys, good morning, this is Shakti from Conceptual. तो गाइस मार्केट खुलते एक बार फिर से मैंने बुलिश ट्रेड लिया है बयालीस नौ सौ की पुट को राइट किया एक छोटी सी क्वांटिटी में। पर गाइस मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, फिर आगे की बात करेंगे। यहाँ पे देखिए बयालीस नौ सौ की पुट का भाव थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, जहां पे खुला अभी थोड़ा सा अप्रिशिएटेड है, इसमें कुछ पॉइंट्स मिल रहे हैं जो कि नहीं मिलने चाहिए थे। बैंक निफ्टी में कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं है, बैंक निफ्टी तो सिर्फ बत्तीस पॉइंट नीचे है। बत्तीस पॉइंट नीचे गिरने पे पुट का भाव नहीं बढ़ता, बल्कि बत्तीस पचास पॉइंट पे तो पुट का भाव फिर भी हमें देखने को मिलता है घट गया। टाइम डीके का इंपैक्ट होता है। अगर प्रीवियस डे की एडजस्टमेंट भी कर ले, लास्ट जो एवरेज बनती है, तब भी भाव थोड़ा सा टूटना ही चाहिए। पर गाइज ये टूटा नहीं। पर मैं आपको आज की एंट्री के बारे में बताता हूँ। इसने अपना हाई लगाया तीन सौ इकतीस का। हाई लगाने के बाद जब वहां से तैंतीस पॉइंट नीचे टूटा तो मैंने एंट्री करने की कोशिश की बयालीस नौ सौ की पुट में, और मेरी एंट्री हुई दो सौ नब्बे के भाव पे, जहां पे जो मेरा टारगेट है एंट्री के अकॉर्डिंग ही होगा। जहां पे मैंने एंटर किया वहां से नीचे लगभग नब्बे पॉइंट का प्रॉफिट मुझे चाहिए और दो सौ मेरा इनिशियल टारगेट है। तो भाई लोग हम प्रॉफिट में आ चुके हैं, पर मैं यहाँ पे अपनी क्वांटिटी बढ़ा नहीं रहा क्योंकि ये देखिए एक बार काफ़ी अजीब लग रहा है, आप लोगों को भी लग रहा होगा। बयालीस नौ सौ की पुट ऊपर अभी भी ट्रेड कर रही है, मतलब कि इसमें आठ दस पॉइंट्स हैं अभी भी। हालांकि बैंक निफ्टी जो है चालीस पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है। टाइम डीके का इंपैक्ट लगा लें, मार्केट ऊपर जाने का असर लगा लें, तो इसको टूट जाना चाहिए था, अभी तक दो सौ के आसपास ट्रेड कर रही होती, पर प्रीमियम नहीं टूट रहे। और गाइस ये कल की एडजस्टमेंट की बात नहीं है, लास्ट कुछ मिनट की जो एवरेज निकाली जाती है वहां पे बैंक निफ्टी का प्राइस सेटल होता है, उसकी दिक्कत नहीं है। कुछ मार्केट में बड़ा होने वाला है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। मे बी थर्सडे एक्सपायरी ज्यादा वॉलेटाइल रहेगी, बड़ा मूव एक्सपेक्ट किया जा रहा है थर्सडे एक्सपायरी को, इसीलिए यहाँ पे प्रीमियम्स बढ़ रहे हैं, कॉल में नहीं पुट में भी। आप ये देखो बहुत कम आपको देखने को मिलेगा ऐसा जहां पे कॉल जो है, कॉल भी ऊपर ट्रेड कर रही है, अट्ठारह बीस पॉइंट इसको ट्रेड करना चाहिए क्योंकि बैंक निफ्टी ऊपर है, ठीक है, डीप इन the money है, इसको इतना ही पॉइंट ऊपर होना चाहिए था, बिल्कुल ठीक है। पर साथ साथ पुट जो है वो, वो भी पॉजिटिव ट्रेड कर रही है, तो ऐसा देखने को अक्सर नहीं मिलता, बहुत रेयर होता है। ये तब होता है जब मार्केट वॉलेटिलिटी बढ़ती है, मार्केट वॉलेटिलिटी बढ़ेगी तो इसका मतलब बड़ा मूव आएगा, कुछ ना कुछ एक्सपेक्ट किया जा रहा है, इसीलिए यहाँ पे जम के खरीदारी हो रही है। ऑप्शन राइट नहीं हो रही, ऑप्शन में बाइंग हो रही है। जब ऑप्शन बाइंग ज्यादा होगी तो वहां पे प्राइस जो है बढ़ेगा। तो गाइज हमारी जो आधी क्वांटिटी है वो एग्जिट हो चुकी है, रिमेनिंग को हम होल्ड करेंगे और ज़्यादा डीपर लेवल के लिए, और इसने अपना लो लगा दिया एक सौ पचानवे का। तो गाइज मैं आपको दिखाता भी हूँ क्या खबर थी, क्यों मैंने बुलिश ट्रेड लिया आज। तो गाइज ये हमारा पब्लिक चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक गिवन है सिर्फ और सिर्फ वहीं से। जो ग्लोबल न्यूज़ थी वो नेगेटिव थी, पर बैंक्स के लिए एक पॉजिटिव खबर थी जो आरबीआई की रिपोर्ट आई बैलेंस शीट की ग्रोथ को लेके, तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव था जो मार्केट को गिरने से रोक रहा है। अदरवाइज ये खबर नहीं होती तो आज हम मार्केट में अच्छी गिरावट भी देख सकते थे। तो गाइज पुट जो मैंने राइट की है, यहाँ पे हमारा पैसा बन गया। ये किस वजह से बना? ये इस वजह से नहीं बना कि मैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटेजी यूज करता हूँ या सेटअप की वजह से, नहीं मेरे भाई। देखो ऑप्शन ट्रेडिंग जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
हम मार्केट को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हर दिन, हम मार्केट को हर दिन कंट्रोल नहीं कर सकते। हालांकि लेट्स बी ऑनेस्ट, हम सभी लोग कहीं ना कहीं कोशिश करते हैं कि मार्केट को कंट्रोल कर लें, पर मार्केट को कंट्रोल करना गाइस पॉसिबल नहीं है। जो चीज़ हम कंट्रोल कर सकते हैं वो है हमारा माइंड। आप अपने दिमाग पे कंट्रोल लेके आ जाओ, सिर्फ और सिर्फ आपका मार्केट में पैसा बनने लग जाएगा। स्ट्रैटेजी का खेल नहीं होता, सेटअप का खेल नहीं होता। इस पे आपको अटेंशन देनी है, रादर कि आप भागते रहो इधर उधर, नई ट्रिक सीख ली, अप्लाई की, फेल हो गई, फिर नई ट्रिक सीख ली, फिर अप्लाई की, फेल हो गई, नहीं बनेगा मेरे भाई मार्केट में पैसा। मार्केट में जो पैसा बनेगा सिर्फ और सिर्फ आपके डिसिप्लिन की वजह से बनेगा, आपके माइंड पे कंट्रोल की वजह से बनेगा। और माइंड पे कंट्रोल होगा तो वहां पे आप बड़े पॉइंट्स के प्रॉफिट ले पाओगे। यही गेम है ये। नहीं तो क्या होगा, 20-30 पॉइंट का प्रॉफिट ले लिया, छुट्टी। तो भाई लोग, मैं एग्जिट कर चुका हूँ अपनी पोजीशन से। 178 का इसने अपना लो लगाया, वहां से अब प्राइस वापस ऊपर की तरफ जाने लगा, तो मैंने अपनी पोजीशन से एग्जिट कर लिया। हालांकि अभी भी पुट के प्राइस जो है वो टूट सकते हैं, नीचे आ सकते हैं, पर मुझे कुछ भी एज्यूम नहीं करना। गाइस मार्केट अगर पलट रही है तो वहाँ पे डिसिप्लिन के साथ बाहर निकलो यार, यही माइंड कंट्रोल है। आप अगर सोचोगे कि नहीं यार कोई बात नहीं, कुछ देर में मेरे हिसाब से मार्केट चलने लग जाएगी, इसका मतलब आपका जो प्लान है आप फॉलो नहीं कर रहे। और प्लान का पार्ट रहता है यही कि आपको अपना स्टॉप लॉस लगाना है, आपको स्टॉप लॉस को ट्रेल भी करना है प्रॉफिट में आने के बाद, और अगर आपके प्रॉफिट बन चुके हैं तो उसको हाथ से नहीं निकलने देना। अगर आप एग्जिट नहीं करोगे, हालांकि अभी तो बड़ी मूवमेंट नहीं आ रही, पर हो सकता है कुछ देर बाद इसका भाव जो है 400 हो जाए, 500 हो जाए, 600 हो जाए, you never know. और वहाँ पे जो प्रॉफिट है वो हाथ से निकल जाते हैं अगर बिना स्टॉप लॉस लगाए या बिना स्टॉप लॉस को ट्रेल किए बैठे रहोगे तो। चलो ठीक है गाइस, मार्केट के बंद होने का समय हो चुका है। आगे मैंने ट्रेड तो नहीं लिया। और गाइस ये भी कहीं ना कहीं माइंड कंट्रोल का पार्ट है। आपको अपने आप को प्रिपेयर करना होगा, अपने दिमाग को कंट्रोल करना होगा। ऐसा नहीं कि भाई सारा दिन बैठ के ट्रेडिंग ही करते जा रहे हो, चल यार बीस हज़ार बन गए और पैसा बनाते हैं, और अच्छी अपॉर्चुनिटी कोई मिलती है वहाँ पे एंट्री कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर जरूरी नहीं है आपको आगे ट्रेड करना है। क्योंकि जो आपने पहला ट्रेड लिया, आप ये सोचो जो आपने पहला ट्रेड लिया आपका माइंड उस समय फ्रेश था। अभी क्या है, आपने एक ट्रेड ले लिया, इतना दिमाग लगा लिया, स्क्रीन के सामने बैठ गए, स्ट्रेस ले लिया, अब आपका माइंड वो वाला नहीं है जो पहले था, राइट। तो जरूरी नहीं है कि आप ट्रेड करते रहो बैठ के। चलो ठीक है गाइस, चलते हैं अभी, पर प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा जो हमने आज वियर्ड चीज देखी, क्यों पुट के भाव बढ़ रहे थे, आपको क्या लगता है क्या कारण था उसका? पुट का भाव बढ़ रहा था, हालांकि बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा था, क्या कारण था इसका?